नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel पर एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बताने वाला हूँ वो स्टेप्स जिससे कि एक government job को लगने के बाद, यानी कि आपका जब रिजल्ट्स आता है वहाँ से लेके और जब आप ज्वाइन करते हो उसके बीच में क्या-क्या स्टेप रहते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं सारा कुछ डिस्कस करूँगा, तो आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए अगर नोटिफिकेशन जब जारी होती है तो उसमें एग्ज़ाम की डेट तक ही नहीं ठीक से लिखी होती। तो आप ये आइडिया कैसे लगाओगे कि आप प्रिपेयर कर रहे हो और उसके बाद कितने दिन के बाद आपको पोस्टिंग मिल जाएगी, यानी कि कितने दिनों बाद आपकी जो है अटेंडेंस लगनी शुरू हो जाएगी और आपको सैलरी मिलनी, मतलब सैलरी की गिनती होनी शुरू हो जाएगी। तो उसकी अगर मैं बात करूँ दोस्तों, सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है नोटिफिकेशन का जारी होना। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद क्या रहता है, आपका एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम के बाद एग्ज़ाम का रिजल्ट आता है। अब जो कहानी शुरू होती है उसके बाद शुरू होती है। दोस्तों, अगर, अगर आपका रिजल्ट आ जाता है, यानी कि आप पास हो जाते हो एग्ज़ाम के अंदर, तो फिर उसके, उसके बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। तो बहुत से लोग ये कहेंगे कि भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में तो हर कोई लोग पास ही हो जाते होंगे, उसमें भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होती है तरह तरह की, वो अलग-अलग जो, जो पोस्ट की अलग-अलग रिक्वायरमेंट के अनुसार वो चेंज हो, हो सकती है सबकी। लेकिन आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस होता है कि आपका एक बार और ऑनलाइन रिजल्ट निकाला जाता है, जिसमें कि आपको फाइनल रिजल्ट होता है। दोस्तों, ये जो प्रोसेस बता रहा हूँ ये सारा सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में होता है। जब आपका फाइनल रिजल्ट निकल जाता है फिर आपके पास लेटर आता है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, जितनी भी government job होती है उसमें ज़्यादातर जो काम है वो सारा लेटर्स के ज़रिए किया जाता है। तो अब जो आपके पास एक लेटर आएगा जिसको कहेंगे ऑफ़र लेटर, तो उस ऑफ़र लेटर को आपको साइन करके वापस अपने ऑफिस में जो है जमा करा के आना होता है। फिर आपका जो ऑफ़र लेटर है उसको जमा कराने के बाद फिर आपको एक मेडिकल की डेट मिलती है, वो भी आपको एक लेटर के ज़रिए बताया जाता है। फिर आपकी पुलिस वेरिफिकेशन होएगी, वो भी जो है डिपार्टमेंट जो है डायरेक्ट जो आपके एरिया का जो पुलिस स्टेशन है उसमें आपकी वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट भेजते हैं। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद पुलिस वेरिफिकेशन भी होती है और फिर आपका जो है मेडिकल एग्जामिनेशन भी होता है। दोनों चीज़ में अगर आप पास हो जाते हो फिर आपके पास जो है एक और लेटर आता है, उसको बोलते हैं ऑफ़र लेटर। उसको उसको बोलेंगे हम ज्वाइनिंग लेटर। ऑफ़र लेटर पहले था, अब आएगा ज्वाइनिंग लेटर। ज्वाइनिंग लेटर आने के बाद हम आपको, हमें दोबारा से जाके अपने ऑफिस में ज्वाइनिंग लेटर को एक्सेप्ट करना पड़ता है कि आज हम ज्वाइन करना चाहते हैं। फिर आप उसको ज्वाइन करते हो अपने ऑर्गेनाइजेशन को, फिर उसके बाद आपकी पोस्टिंग की जाती है। अब ज्वाइन करने में और पोस्ट करने में भी फ़र्क है, क्योंकि एक बहुत बड़ा ऑफिस है, उसके अंदर आपने ज्वाइन तो कर लिया, लेकिन आपको किस डिपार्टमेंट में भेजा जाएगा वो उसको बोलते हैं पोस्टिंग। फिर आपकी पोस्टिंग की जाएगी और उसके बाद दोस्तों प्रोसेस चालू होता है अलग-अलग जो है सैलरी का और आपके I card बनने का, और वो अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग होता है। तो एक काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है जिसमें कि लगभग एक से डेढ़ साल के लगभग का टाइम लग जाता है। तो दोस्तों ये सब होता है प्रोसेस जो कि काफ़ी लंबा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी प्रिपरेशन करते रहोगे, मेहनत करते रहिए और एक ना एक दिन आपकी जॉब ज़रूर लगेगी। और जिस दिन लगेगी जॉब तो ये सारे प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिए और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।